हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे घर का फ़ाउंडेशन तक का खर्चा कितना आता है आपको। अगर आप घर बनाने के बारे में सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तब क्या-क्या चीज़ें होती है ये जान लीजिए आज के वीडियो में। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। बात करेंगे मटेरियल की कि मटेरियल लगता क्या-क्या है। सबसे पहले तो आप लेआउट कर लेते हैं। ये आपका काम जो है आपका इंजीनियर कर देगा या कंसल्टेंट, आर्किटेक्ट जो भी है वो लेआउट कर देंगे। लेआउट आप प्रॉपर तरीके से कर लेते हैं, यहाँ पर हर एक चीज़ हो जाती है आपकी। अब इसके बाद जेसीबी का खर्चा जो है यहाँ से स्टार्ट होता है। कुछ जगह जेसीबी के हम मानकर चलते हैं, कुछ जगह लेबर जो है वही गड्ढे कर लेते हैं। इस कारण हम इसे यहाँ पर पेंडिंग रखते हैं कि आपको इसका खर्चा जो है आप एक दस से पंद्रह हज़ार एक अलग से मान लीजिएगा। सबसे पहले मटेरियल क्या लगेगा ये समझ लीजिए। गिट्टा यानी पत्थर जो अभी आपने वीडियो में थोड़े समय पहले देखे हुए हैं। दूसरा आपको लगता है सीमेंट। सीमेंट आप सभी जानते हैं कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तीसरा आपका जो सामान है वो है रेती या बालू, या टेक्निकल टर्म में इसे आप सैंड कह सकते हैं। इसके बाद आपका कोर्स एग्रीगेट यानी गिट्टी या आप रोड़ी बोल सकते हैं इसे। इसके बाद आएगा आपका लोहा। लोहा के बाद आपको लगेगा तार, या इसे हम बाइंडिंग बार बायर भी कह सकते हैं, जिससे आप कॉलम वगैरह और बीम बनाते हैं। यहाँ पर मैं बीम तक के खर्चे की बात करूँगा, जो आप प्लिंथ लेवल पूरा कंप्लीट कर लिए हैं, वो भी फ्रेम स्ट्रक्चर पर। इसके बाद आपका लेबर चार्ज आएगा कि आपका लेबर चार्ज क्या-क्या है। अब इसमें हम जो वर्क देखेंगे, सबसे पहले आपने यहाँ पर गड्ढे कर लिए। गड्ढे होने के बाद आपके कॉलम जो है वो आपने यहाँ पर बना लिए हैं। इसमें आपका लोहा लगा, वायर लगा, अब कंक्रीट से आपने फुटिंग वगैरह बना लिए। ये आपके गड्ढे में आपने कॉलम खड़ा कर दिया। अब गड्ढे की इसमें भराई रहेगी और खुदाई, तो दोनों को मैं यहाँ पर छोड़कर चल रहा हूँ। ये अलग-अलग जगह के हिसाब से अलग-अलग रेट पर ये आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसका खर्च ज़्यादा नहीं आएगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस हज़ार का इसमें डिफरेंस देखने को मिलेगा। बाकी जो मेन मेन चीज़ है इनके बारे में मैं पूरी डिटेल आपको अभी बता देता हूँ। सबसे पहले आपका गिट्टा की बात करेंगे हम। फाउंडेशन तक अगर आप बना रहे हो, लगभग हज़ार बारह सौ स्क्वायर फीट है आपका घर, तो हज़ार बारह सौ स्क्वायर फीट आप मानकर चलिए। हालांकि सात सौ स्क्वायर फीट है तब भी खर्च आपके सेम रहेंगे, क्योंकि कॉलम और ये सारी चीज़ें लगभग लगभग सिमिलर चलती, तो ज़्यादा इसमें अंतर नहीं आएगा। आपको हो सकता है कि बीस पच्चीस तीस हज़ार का इसमें डिफरेंस देखने को मिले। अगर आपका पंद्रह सौ स्क्वायर फीट होता है तब भी आपको पच्चीस तीस हज़ार चालीस हज़ार का डिफरेंस देखने को मिलेगा फाउंडेशन लेवल पर। पहला गिट्टा।
गिट्टा लगभग आपको दो से तीन ट्राली लग जाएगा। अगर आप सही तरीके से कर रहे हैं तो स्टैंडर्ड पर दो ट्राली आप मानकर चलिए, आपको लगभग तीन हज़ार रुपये ट्राली के हिसाब से गिट्टा देखने को मिलेगा मार्केट में। अब आपके यहाँ पर क्या रेट है चीज़ों के, वो भी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, जिससे हमें जानकारी लगे और हम नेक्स्ट वीडियो में बेहतर तरीके से और आपको एक्सप्लेन कर पाएँ। दो ट्राली लगभग गिट्टा लग जाता है, यानी पत्थर। ये पत्थर आपका तीन हज़ार के हिसाब से छः हज़ार का होता है। इसके बाद आपका लगता है सीमेंट। सीमेंट तकरीबन आपको नब्बे से सौ बैग के आसपास लग जाता है। मैं यहाँ पर नब्बे बैग लेकर चलता हूँ, जो कि 425 के हिसाब से आपका अड़तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये होता है। यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, अगर आप इस वीडियो को इंडिया में किसी भी रीजन में देख रहे हैं, यानी आपका मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, तो अलग-अलग जगह पर सीमेंट के या फिर मटेरियल्स के रेट में थोड़ा सा डिफरेंस आ सकता है। इसको आप कंसीडर करते हुए चलिएगा। तो लगभग चार सौ पच्चीस रुपये के हिसाब से आपकी नब्बे बैग अगर सीमेंट होती है तो इसके अड़तीस हज़ार दो सौ पचास हो गए आपके। तीसरे नंबर पर आपकी रेती या बालू जो लगेगी, तो इसके तीन हाइवा मानकर चलिए आप, लगभग नौ सौ, साढ़े नौ सौ स्क्वायर फीट क्यूबिक फीट के आसपास जाता है ये। तो ढाई से तीन हाइवा जो आपको लगभग चौबीस पच्चीस हज़ार के हाइवा के हिसाब से मिलता है मार्केट में, तो ये आपका सत्तर से पचहत्तर हज़ार हो जाता है। मैं इसे बहत्तर हज़ार मानकर चलता हूँ एग्जैक्ट कैलकुलेशन लेते हुए। तो बहत्तर हज़ार आपका रेती का हो गया। इसके बाद गिट्टी चौथे नंबर पर, तो गिट्टी जो रहेगी आपकी वो लगभग आपको 25 से 30 टन लगेगी। मैं 30 टन लेते हुए चलता हूँ यहाँ पर, जिसका रेट आपको डेढ़ हाइवा आप मान सकते हैं इसे, अगर आप ट्राली वगैरह से बुला रहे हैं तो। तो ये तकरीबन आपकी बीस हज़ार के आसपास की हो जाती है। लोहा लगभग पंद्रह सौ के जी के आसपास लगता है आपका, जो कि पचहत्तर रुपये के जी के हिसाब से आपका एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ का होता है। और यहाँ पर तार पच्चीस किलो के आसपास सौ रुपये के हिसाब से पच्चीस सौ का, और लेबर रेट जो सबसे इम्पोर्टेंट है पचास हज़ार के आसपास मैंने यहाँ मानकर चला हूँ। हो सकता है आप गांव में बना रहे हैं रेट कम हो, या फिर आप ऐसी जगह बना रहे हैं जहाँ पर रेट ज़्यादा हो, तो ये पचास से साठ हज़ार के आसपास जाएगा। इसमें जेसीबी यानी गड्ढे की खुदाई और बाद में आप फाउंडेशन में जो मिट्टी का भराव करते हैं, ये दोनों चीज़ें मैंने छोड़ दिया हूँ, ये चीज़ ध्यान रखें। अगर हम ये टोटल मिलाते हैं तो आपका मटेरियल का जो है दो लाख पचास हज़ार सात सौ पचास रुपये खर्च होता है, और अगर लेबर मिला लेते हैं इसमें पचास हज़ार का तीन लाख सात सौ पचास रुपये होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।